गुजरात में कुछी महीनों में चुनाव हैं और पिछली वार भी में चुनाव के समय आया था और हम बीजेपी किछ खिलाफ लड़े वे उस टाइम मीडिया का कहना था कि कॉंग्रेस पार्टी दो लड़ी नहीं सकती याद है आपको याद है दो तीन महीने के अंदर वो ही मीडिया कह रही थी कि भईया यहां पे तो मतलब लड़ाई हो गई और चुनाव के पहले कोंग्रेस पार्टी वाले तो कह रहे थी कि कोंग्रेस पार्टी जीत रही है बीजेपी वाले भी कहने लगए कि प्रॉब्लम हो गई सर्कार बन सकती है तो सबसे पहली बात अगर हम confidence से काम करेंगे, अगर हम भरोसे से काम करेंगे, नतीजा एक तरीके का आएगा, अगर हम मायूस होके काम करेंगे, डिप्रेस होके काम करेंगे, नतीजा दूसरा आएगा, आपके हाथ में हैं, बीजे भी हाथ में नहीं है, चुनाव जीतना आपके हाथ में है अगर आपने मन बना लिया कि हम चुनाव जीतेंगे आपको कोई ताकत नहीं हरा सकते और इनका पूरा सिस्टम यह है मीडिया का सिस्टम कि आपको आपके दिमाग में यह सवाल उठा दें कि वही आ आपके दिमाग में यह सवाल उठा तो सबसे पहले आपको यह समझना है कि चुनाव जीतने के लिए आप लोगों को मन बनाना है जो माहौल पिछली बार था उससे बहतर माहौल आज है कि नरेंद्र मोदी जी ने एकॉनमी को सत्यनास कर दिया है कि खतम कर दिया है कि गुज्राथ छोड़ो हिंदुस्तान में युवा को रोजगार नहीं मिल सकता और ना आज ना कल क्योंकि जो देश की रीड की हड़ी है जो स्मॉल एंड मीडियम बिजनस होते हैं छोटे वियापारी होते हैं उनको नरेंद्र मोधी ने नोट बंदी करके जी एसटी करके उनको खतम कर दिया है और वो गुज्राथ की स्टेंथ हुआ करती थी गुज्राथ की शक्ति हुआ करती वह सब खतम है तो यह लोग चाहें भी यह दोजगार नहीं दिलवा सकते हैं दूसरी बात जुम्हेरी भाशन में बुली जो आदिवाशियों का है उनका जल जंगल और जमीन वो उनसे यह लोग चीन रहे है हर आदिवाशी को मालुम है कि उसे लुटा जा रहा है और उसके भविश्य को खतम किया जा रहा है सब क बालुम है और हमारा काम हमारे जो आदिवाशी भाई बहने हैं उनके पास जाने का है उनके बीच में जाने का है इसलिए हमने यह अंदोलन त्यार किया है इसका लक्ष है कि कॉंग्रेस पार्टी आदिवाशीयों के साथ कि घरों में जाके गाओं में जाके उनके साथ जुड़े और जो उनके मुद्र हैं उनके लिए लड़े और बहुत सारे चिन ्वान सिंबल्ज नरेंद्र मोदी ने दे रखे है यह जो रिवर लिंकिंग का प्रोजेक्ट है यह एक चलिया यह जो इनोंने मूर्ती बना रखे यह दूसरा चलिया कि जबा दिवासी इनके बारे में सोचता है इनकी और देखता है यह कि यह यह वनाा है हिए हमारे आननका है हमारे हमारी जिंदगी को बरबाद करके बने Kendall आई है और इन चीजों से हमारा फैदानी होने वाला सब जहांते हैं है। Chris संदोलन में चाहे हमारे सीनियर नेता हों जुनियर नोता हों मिडल राइंग के नेता हों सब को जाना पड़ेगा सब को गाओं गाओं में जाना पड़ेगा और यह हम कि गैरंटी दे रहे हैं आदिवासियों को हम गैरंटी दे रहें कि ये जो काम है चार-पाच काम है ये हम गैरंटी करके आदिवासियों को दे देगे आखरी बाद जिन वियक्तियों ने इस आंदोलन में अच्छा काम किया जो वियक्ति घर-घर गए उन वियक्तियों को कॉंग्रेस पार्टी टिकेट देगी ये मत सोचिये कि आप आंदोलन में नहीं गए आप जंता के बीच में नहीं गए आप कितने भी बड़े हो अब ये मत सोचिये कि आपका टिकेट गैरंटी है किसे का टिकेट गैरंटी नहीं है अगर आप गए आपने काम किया आप आदिवासियों के बीच गए आप लड़े उनके लिए और आपकी पकड़ है तो फिर गैरंटी है मगर अगर आप यह सोचों कि मैं घर रहूंगा मैं सीनियर नेता हूं मुझे कोई जाने की जरूरत नहीं है तो मैं आज आपको बता रहूं यह गल्ती मत कर दीजिए प्रोब्लम हो जागी आपके लिए बाज में बता ना कि भईया मुझे टिकेट चाहिए वो फिर नहीं चलेगा तो यह मैं आपको मेसेज देना चाहता था आप लोग हमारी शक्ति हो आप लोग कॉंग्रेस पार्टी की नीव हो एंसीटों में फांडेशन हो और आप ही लोग हमें चुनाव जिता हो इसलिए मैंने आपको शुरूआत में कहा है अगर आपने मन बना लिया कि कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जीत रही है और आप बसका कि यह घुर्षी को तो जानते हो यह जो मुड़्े है आदिवासियों के बुद़्ें जमीन का जल का जंगल का मुद्द रहे जान गाद मेरा कि लड़ाओं न्यानगीरी में लड़ा झाल झाल